कक्छा 10 वी विशाइगनिक 81, 3 कुण मिती प्रस्णावली 8.4 प्रस्णा 5 वा सिद्ध करो की 1 प्लस 10 इसकेरे बटे 1 प्लस काट इसकेरे बड़ाबरी से 1 माइनस 10 ए बए 1 माइनस काटे होली सकेर यहां भी दिये गे पद में हम LH से समीकरन एक लाएंगे RHS से समी करन दो लाएंगे और उन दूनों को कोशिस करेंगे कि एक दूसरे के बराबर हो कुछ इस प्रकार से तो सबसे पहले हमने इसके हल में कौन सा पक्ष लिया LHS LHS हमारे पास है 1 प्लस 10 square A 1 प्लस काटी square A हम इसे सब जानते कि इस काटी square A को अगर चेंज करने के आव सकता आए तो हम इसको कुछ इस प्रकार से चेंज कर सकते 1 प्लस 10 square A को तो वैसा ही रहने दे बटे के काटी square A को हम बदलेंगे किसमे 1 बाई 10 square A काट रोटे ने एक दूसरे के विद्क्राम होते अब LCM लेंगे तो जब हम LCM लेंगे तो हमारे पास LCM आएगा 1 प्लस 10 square A इन बटे वाले पदों का हम LCM लेंगे तो बटे वाले पदों का LCM आएगा 10 square A इक का भाग देंगे 10 square A बार जाएगा 10 square A प्लस 1 अब next step में 10 square a plus 1 10 square a पलट याएगा तो क्या होगा देखिए 1 plus 10 square a ये तो यथावत रहेगा 1 plus 10 square a ये answer का पत यथावत रहेगा लेकिन बटे में कुछ नहीं मतलब ये और ये पत पलट की क्या हो जाएगा 10 square a by 1 plus 10 square a तो ध्यान दीजिए 1 plus 10 square a से 1 plus 10 square a क्या हो जाएगा कट जाएगा और जो बचेगा पत वो आगे हमारे पास क्या 10 square a इसको हम लिखेंगे कि ये समीकरन 1 ये हमारे पास समीकरन 1 एक LHS से आया तो हम इसको इस प्रकार से हाइलेट कर देते अब हम कौन सा पक्षे लेंगे आरेचेस आरेचेस हमारे पास है आरेचेस हमने लिया आरेचेस हमारे पास है वन माइनस टेने बाइ वन माइनस काटे और इस पूरे की घात कितनी दो अब इसको जब लेंगे तो इसको भी हल करते समय कुछ इसी प्रकार से कैसे वन माइनस टेने बटे के पत को देखिए तो वन बाइ वन काटे को फिरम बदल सकते वन बाइ टेने में जैसा अनस में किया पहले किया था कौन से लेचेस वाले पत इससे क्या होगा धियान से देखिए अब वन माइनस टेने अनस का पत तो यथा बत रहेगा लेकिन हर में इस एक और टेने का एलसीम लेंगे तो क्या आएगा टेने आएगा अब condition देखिए, condition क्या आएगी, एक का भग ten-a से देंगे, तो ten-a बार जाएगा और ten-a का एक में गोना हो जाएगा minus sign, ten-a का भग जब ten-a में देंगे तो एक बार जाएगा और एक का एक में गोना करेंगे तो एक आएगा पूरे की घात किती, दो अब अगली स्थिति में यह अंस का पत्तो वैसा ही रहेगा यहने क्या रहेगा है वन माइनस टेने और इसके बटे में हम एक लिख सकते हैं क्योंकि टेने माइनस वन बाय टेने को अंस में लाएंगे तो यह संख्या पलड जाती है पलडने के बाद कुछ इस प्रकार से कि खा 2 अब अगर हम दियान से देखे तो 1 माइनस टेने और टेने माइनस वन कि लगब बग समान करने में लेकिन चिन न अलंग यह केहने का मतलब है कि टेने माइनस वन से 1-10A कट जाएगा लेकिन कितने बार रिन एक बार कटेगा रिन एक बार इसका मतलब है कि ये दोनों पत कट जाएगे और यहाँ जाएगा रिन चिन 10A इस पूरे की हत कितने 2 minus 10A का whole square है तो minus का जब whole square होगा या minus का वर होगा तो ये plus में change हो जाएगा मतलब यह हो जाएगा क्या अब अगर ध्यान से देखे तो हम पाते हैं कि यह तो हमने कौन से पक्षे खुल किया था और इस से आया यह समीकर नंबर 2 तो कहने का मतलब है कि यह जो समीकरण 2 मिला है यदि इसकी तुलना हम अपने उपर समीकरण 1 से करे जो कि LHS से आया तो दुनों आपस में कैसे हो गए बराबर इसका सीधा सा मतलब है कि हम इसको क्या लिख सकती है हम इसको लिख सकती है समीकरण 1 किसके बराबर समीकरण 2 के कैसे है करने एक समीकरण 2 के बराबर है इसका मतलब है कि LHS किसके RHS के बराबर अतह सिद्ध हुआ उम्मीद है आप सभी को ये समझ में आया होगा आज के लिए इतना ही सेश का धन्यवालत